हेलो स्टूडेंट्स, मैं सुधा स्वागत करती हूँ आप सबका आपके अपने चैनल Tayari Online में। आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं Worksheet No 11। Worksheet No 11 विज्ञान का Worksheet है और ये है क्लास सेवेंथ का Worksheet. आज का टॉपिक है हमारा पादपों में पोषण की अन्य विधियाँ। आज हम जानेंगे पादपों में पोषण की अन्य विधियाँ कौन सी हैं। इससे पहले आप यहाँ अपना नाम लिखें और यहाँ आप अपने कक्षा अध्यापक का नाम लिखें। ये Worksheet है 6 November 2020 का। इससे पहले के Worksheet में हम पादपों में पोषण पढ़े थे कि किस प्रकार पादप अपना भोजन स्वयं तैयार करते हैं, इसीलिए पादप को स्वयंपोषी कहा जाता है। लेकिन आज हम जानेंगे कि पादप में पोषण के अन्य विधियां क्या हैं। पादप भी परपोषी होते हैं क्योंकि वह भी अपने भोजन के लिए किसी अन्य पौधों पे निर्भर रहते हैं। तो आज हम उसी के बारे में जानेंगे। तो चलिए देखते हैं। मनुष्य और अन्य प्राणियों की तरह कुछ पादप भी अपने पोषण के लिए अन्य पादपों द्वारा निर्मित खाद्य पर निर्भर होते हैं। जिस प्रकार मनुष्य और अन्य प्राणी भोजन के लिए पादप पर निर्भर रहते हैं, यानी पौधों के द्वारा बनाए गए भोजन को ग्रहण करते हैं। कौन? मनुष्य और प्राणी। उसी प्रकार कुछ पौधे भी ऐसे हैं जो दूसरे पौधों द्वारा बनाए गए भोजन पर निर्भर करते हैं। वे विषमपोषी कहलाते हैं, यानी जो पादप अपने भोजन के लिए किसी अन्य पादप पर निर्भर रहते हैं, यानी किसी अन्य पौधे पर निर्भर रहते हैं, उन्हें हम कहते हैं विषमपोषी। ये प्रणाली विषमपोषी प्रणाली कहलाती है। क्या कहलाती है? विषमपोषी प्रणाली। चित्र को देखें, यह अमर बेल का पादप है, इसमें क्लोरोफिल नहीं होता। तो यहाँ देखिए ये क्या है? अमर बेल का पादप। अमर बेल के पौधे में क्लोरोफिल नहीं होता है। क्लोरोफिल कहने का मतलब है जिसमें ग्रीन पिगमेंट पाया जाता है, लेकिन अमर बेल में ग्रीन पिगमेंट नहीं पाया जाता है। उनकी पत्तियां हरी नहीं होती हैं। यह इस प्रकार से पीले रंग का होता है। यहाँ देखिए ये पीले रंग का जो पूरा एक पौधे पर बिछा हुआ सा नजर आ रहा है, ये अमरबेल की लतियां हैं। यह अपना भोजन किससे प्राप्त करता है? जिस पौधे के ऊपर यह पूरी तरह से बिछ जाता है इस तरीके से, यह उसी पौधे से अपना भोजन ग्रहण करता है। ये अपना भोजन उस पादप से प्राप्त करते हैं जिस पर यह आरोहित होते हैं, यानी जिस पर यह चढ़े हुए होते हैं। तो यहाँ अमरबेल एक पेड़ पर चढ़ा हुआ है, यह इसी से अपना भोजन ग्रहण करता है। जिस पर यह आरोहित होते हैं वह पादप परपोषी कहलाता है। क्या कहलाता है? पादप परपोषी।
क्योंकि अमरबेल जैसे पादप परपोषी को अमूल्य पोषकों से वंचित करते हैं, अतः उन्हें परजीवी कहते हैं। क्या आपने ऐसे पादपों को देखा अथवा सुना है जो जंतुओं का भक्षण करते हैं? बच्चों, क्या आप लोगों ने ऐसे पौधे को देखा है जो क्या खाते हैं? जंतुओं को खाते हैं। जंतु कहने का अर्थ है कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। तो यहाँ देखिए, इन पौधों को ध्यान से देखिए, ये पौधे क्या खाते हैं? जंतु को खाते हैं, यानी कीड़े मकोड़ों को खाते हैं। छोटे छोटे कीट पतंगे जब इनके अंदर जाती हैं तो यह अपना माउथ क्या करते हैं? क्लोज कर लेते हैं, अपना मुंह बंद कर लेते हैं। यहाँ देखिए, ये पीले वाले पौधे को ध्यान से देखिए, यह किस तरह से ऐसा लग रहा है जैसे अपना मुंह खोले हुए हैं। जैसे ही कोई भी कीड़ा या पतंगा इसके अंदर जाता है, यह क्या करता है? अपना मुंह बंद कर लेता है। यह इस तरीके से अपना मुंह बंद कर लेता है और उसके बाद वह उस कीड़े को क्या करने लगता है? पचाने लगता है। कीड़े को पचाने की प्रक्रिया आरंभ हो जाती है। तो ये जो पौधे हैं यह कीट भक्षी पौधे हैं, यानी कीटों का भक्षण करने वाले हैं। कुछ ऐसे पादप भी हैं जो कीटों को पकड़ते हैं तथा उन्हें पचा जाते हैं, यानी खा जाते हैं। ऐसे पौधे हरे या अन्य किसी रंग के हो सकते हैं। ऐसे पौधे हरे भी होते हैं और पीले, लाल किसी भी रंग के हो सकते हैं। यहाँ पे जो चित्र दिया गया है, इस चित्र को आप देख करके समझ सकते हैं। इसकी घड़े के समान दिखाई देने वाली संरचना वास्तव में इसकी पत्ती का रूपांतरित भाग है। यहाँ देखिए, इसकी घड़े जैसी संरचना है। तो यहाँ देखिए बच्चों, यह जो कीट भक्षी पौधे होते हैं इनकी संरचना घड़ानुमा होता है, यानी घड़े के समान होते हैं और इसके ऊपर एक पत्ता रहता है जो क्या करता है, जैसे ही कीट इसके अंदर आता है यह पत्ता अपने मुंह को बंद कर देता है ताकि कीट बाहर ना जा सके और वह उसे पचा लेता है। पत्ती का शीर्ष भाग घड़े का ढक्कन बनता है। यहाँ देखिए, ये ऊपर का जो भाग होता है वह क्या बनता है? वह घड़े का ढक्कन बनता है। घड़े के अंदर अनेक रोम होते हैं जो नीचे की ओर ढकेलते रहते हैं। जैसे ही कीड़ा इसके अंदर जाता है वह क्या करता है, उस कीड़े को अंदर की तरफ ढकेलता रहता है। जैसे हम भोजन करते हैं और हमारा भोजन पेट के बाद छोटी आंत और बड़ी आंत में जाकर के डाइजेस्ट होने लगता है, उसी प्रकार ये पौधे भी कीड़ों को पचा जाते हैं। जब कोई कीट घड़े में प्रवेश कर जाता है तो वह बाहर नहीं निकल पाता।
घरे में उपस्थित पाचक रस द्वारा कीटों का पाचन हो जाता है। ऐसे पादप कीट भक्षी पादप कहलाते हैं। ऐसे पादप क्या कहलाते हैं? कीट भक्षी पादप। तो यहाँ देखिए कुछ उदाहरण दिया हुआ है कीट भक्षी का। पहला उदाहरण है घटपर्णी पादप और दूसरा है वीनस फ्लाई ट्रैप पादप। ये है हमारा घटपर्णी पादप, इस तरीके से दिखता है। और ये है वीनस फ्लाई ट्रैप पादप यानी पौधा। ये पादप कीटों के ऊपर इसीलिए निर्भर होते हैं क्योंकि इस प्रकार के पादपों को मृदा से सभी आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिल पाते, यानी इनकी आवश्यकता नहीं पूरी हो पाती है मृदा से मिले हुए खनिजों से। इसी वजह से ये पौधे कीटों का भक्षण करते हैं, यानी उसे खाते हैं। चलिए बच्चों, अब अभ्यास में दिए गए प्रश्नों को देखते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, पीले रंग के दुर्बल तने वाले परजीवी पादप का नाम लिखिए। तो हमने क्या देखा था? उस परजीवी का नाम था अमरबेल। यहाँ हम लिखेंगे अमरबेल। दूसरा प्रश्न हमारा है, कीट भक्षी पादप के उदाहरण लिखिए। तो बच्चों, दूसरे प्रश्न का उत्तर आप यहाँ से लिख सकते हैं। ये देखिए, दूसरे प्रश्न का उत्तर ये हो गया। ये उदाहरण घटपर्णी पादप और वीनस फ्लाई ट्रैप पादप। ये है प्रश्न संख्या दो का उत्तर। तीसरा प्रश्न हमारा है, कीट भक्षी पादप कीटों का भक्षण क्यों करते हैं? तो क्यों करते हैं बच्चों? कीट भक्षी पादप कीटों का भक्षण इसलिए करते हैं क्योंकि उन्हें मृदा से सभी आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिल पाते। तो चलिए इसका उत्तर भी देख लेते हैं। प्रश्न संख्या तीन का उत्तर आप यहाँ से लिखेंगे। सबसे पहले आप लिखेंगे, कीट भक्षी पादप कीटों का भक्षण इसलिए करते हैं क्योंकि इस प्रकार के पादपों को मृदा से सभी आवश्यक पोषक तत्व नहीं मिल पाते। तो ये हो जाएगा आपका प्रश्न संख्या तीन का उत्तर। यहाँ से आप लिखेंगे। प्रश्न संख्या चार है, परजीवी व कीटभक्षी पादप द्वारा किस प्रकार के पोषण का उपयोग किया जाता है? तो बच्चों, प्रश्न संख्या चार का उत्तर हो जाएगा, परजीवी व कीटभक्षी पादप द्वारा विषमपोषी प्रणाली का उपयोग किया जाता है। तो यह है आपके प्रश्न संख्या चार का उत्तर। तो बच्चों, आज का ये Worksheet यहीं समाप्त होता है। Worksheet आपको कैसा लगा कमेंट में अवश्य बताएं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें, वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर अवश्य करें ताकि उन्हें भी Worksheet No 11 को सॉल्व करने में हमारी वीडियो से हेल्प मिल सके। तो मिलते हैं अगले Worksheet में। आप सबका धन्यवाद।